मेरे सबी किसान भाईयों को नमस्कार मेरा नाम है नितेश जैन और आप सब का स्वागत करता हूँ मैं आज के इस ओफिशल यूट्यूब चैनल पे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे MBF कंपनी के काला सोना दवाई के बारे में जहां दोस्तों काला सोना एक बहुत ही जबरदस दवाई इस वीडियो के माध्यम से इस दवाई के बारे में इसकी तमाम तरह की उपियोगिता बताएंगे इसके टेकनिकल नाम के बारे में जानकारी देंगे और साथ ही साथ में दोस्तों इसकी डोस भी बताएंगे कितनी मात्रा में आपको काला सुना दवाई लेनी है कितने लीटर पानी के साथ में घोल करना है या फिर D.A.P. यूरिया या अधर लिक्विड फर्टिलाइजर के साथ रेत के साथ क्लोरो के साथ आप इसको मिला कर फेक सकते हैं या नहीं फेक सकते हैं अन्य कोई दवाई मिला सकते हैं या नहीं मिला सकते हैं कौन से मौसम में करना है, कौन सी फसल में करना है इसकी क्या महत्वपून विशेषताएं हैं ये पौधे को कैसे फायदा पहुचाती है इसके क्या-क्या दुश्परिनाम हो सकते हैं ये तमाम जानकारियां देंगे वीडियो के मध्य में, महत्वपून बातों के हिस्से में और वीडियो के अंत में दवाई करते समय आपको क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए उन सब के बारे में भी जानकारी देंगे दोस्तों तो दोस्तों बने रही हैं हमारे साथ में अगर अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले लाइक का बटन दवा दीजिए और आपका ज्यादा समय ने लेते हुए शुरुआत करते हैं वीडियो की के सबसे पहली बात आप इसको कहां कहां उपयोग कर सकते हैं जिया दोस्तों इसका उपयोग आप सभी क्रशी फसलें, बागवानी की फसलें, लॉन जो अमारे घर का गार्डन होता है kitchen garden होता है, front garden होता है, terrace garden होता है, poly house, green house, फूलों के पौधे, सजावटी पौधे आदों पर कर सकते हैं. मतलब जहां पर भी किसी भी प्रकार की फसल होती हो, चाहे सबजियां हो, फल हो, फूल हो, बागवानी की फसल हो, नर्सरी आदी के पौधे हों, या फिर हमारी जो main फसले होती, जैसे धान, सोयबीन, कपास, गेहूं, मका, जुआर, इत्यादी, तमाम तरह की फसलों पर कर सकते हैं, दोस्तों, इसका कोई दुश्परी नाम नहीं है, और इसका बहुत ही जबरदस रिजल्ट आता है, टेक्निकल हुमिक एसिड होने की वज़े से, ये दूसरे हुमिक एसिड से, बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, दोस्तों, जैसे बजार में हुमिक ऐसे डाते हैं और इसके अंदर जो टेक्निकल है उसमें रात और दिन का फरक है ये जानने के लिए हमें आगे बढ़ना पड़ेगा लेकिन उससे पहले आपको इसकी डोस बता देते हैं कि कितनी मात्रा में आपको काला सोना दवाई लेनी है जिया दोस्तों तीन महिने की फसल के लिए आपको एक किलो प्रती एकड दवाई लेनी है एक किलो प्रती एकड यह बहुत ही आकटशक पैकिंग है दोस्तों बाल्टी में पैकिंग आईगी यह बाल्टी आपके 10-15 साल तक भी चलेगी इस दवाई को खतम करने के बाद में तरशाग इसकी पैकिंग है। एक किलो प्रति एकर आपको तीन महीने की किसी भी फसल में आप डाल सकते हैं दोस्तों और ज़ो महीने से अधिक की फसल के लिए दो किलो प्रति एकर आपको डालना है। अब दोस्तों च्छे महिने से अधिक की फसल कौन सी होती है अनार हो गए, केले हो गए, मौसममी हो गई, जो की दो से तीन साल बाद तो इन में फल आना चालो होता है नीम्बू हो गए इस तरह की फसले हैं और तीन महीने की फसल कौन सी होती है दोस्तों के जो हमारी रुटीन की फसले होती हैं उन में और दोस्तों तीन महीने से पहले भी आप डाल सकते हैं मतलब फसल उराई के बीस से के माध्यम से ही फेकना है आपको ये आपको जरूर ध्यान रखना है दोस्तों अब आगे वाडते हैं और आप बिलुकल Or वीडियो को देखेगा बहुत ही ज़्यादा डिटेल में और बहुत ही ज़्यादा मेहनत करके हमने ये वीडियो बनाया है हम महत्वपून बातों में तीन तरह के लाब बताएंगे इसके सबसे पहली बात है शारिरिक लाब बई शारिरिक लाब क्या मिलता है पौदे को जी यहां दोस्तों यह मिट्टी की सर्रचना में सुधार करता है हलकी रेटेली मिट्टी में उच्छ पानी और पोशक तत्वों के नुकसान को रोकता है साथ ही उप घटन के माध्यम से उन्हें फलदाई मिट्टी में परिवर्तित करदेता है दोस्तों जो ठोस मिट्टी हो जाती है, जो ठोस जमीन हो जाती है अमारी तरह तरह के fertilizer यूज़ करने के वज़े से DAP, Urea, Potash, इत्यादी यूज़ करने के वज़े से उसको मुलायम और भूरबूरी बनाता है ये और उसकी उर्वरक शमता को बढ़ाता है ये भारी और सघन मिट्टी में मिट्टी के वातन और जल प्रतिधारण में सुधार कर खेती के उपायों की सुविधा देती है ये कोलाइड्स से के सैयोजन की शमता को बढ़ा कर मिट्टी के तूटने सतही जल अपवा और मिट्टी के कटाव को रोपता है जो जब ज़्यादा वारिश आती है, ज़्यादा परवाई चलती है ये तो मिट्टी जो हमारी कटाव होती है या और किसी तरह की मिट्टी की समझ से आती है सॉयल की उर्वरक्ता की समझ से आती है सॉयल की फर्टिलिटी घट्ती है उन सब को सुधारता है दोस्तों और ये ना केवल इस फसल के लिए जिस फसल में आप डाल रहे हैं अपी तो आने वाली एक दो फसलों के लिए ये बहुत ही ज़्यादा तरीके से अच्छे डंग से काम करता है और मिट्टी की उर्वरक्ता को बरकरार रखता है रोग प्रतिरोधक शक्ति को बनाए रखता है और इसी वज़े से पैदावार में बहुत ज़्यादा इजाफा होता है ये मिट्टी को धीला करने में मदद करें और इस प्रकार मिट्टी के वातन के साथ-साथ मिट्टी की कारे शमता को भी बढ़ाता है ये मिट्टी की जल धारन शमता को बढ़ाता है ताकि बारिश का पानी मिट्टी जादा सोक पाए और पानी वहीं पर ही बना रहे जड़ को किसी तरह से कोई नुकसान नहीं पहुचे इस प्रकार सूखे का विरोध करने में मदद करता है अगर 10-15 दिन का बारिश का गैब भी लग जाता है तो भी यह मौस्टर के जरिए जड़ को मौस्टर दिलाता रहता है पानी के जरिए यह मिट्टी का रंग गहरा करता है और इस प्रकार सूर्य उड़ जाके अवस्टर्शन में भी मदद करता है पानी जल्दी से वाश्पिकरन नहीं होता है और धूप वदे को बहुत अच्छी मिलती है लेकिन पानी फिर भी नहीं उड़ता है यह सॉयल की फर्टिलिटी को सुधारता है ओवरॉल दोस्तों यह ना केवल पौधे को फायदा पहुचाता है बलकि आपकी जमीन के लिए भी उतना ही उप्योगी है इस फसल में आप डालेंगे और आने वाली दो तीन फसल तक यह काम करता है दोस्तों इतना जबरदस प यह अमलीय और शारिय मिट्टी दोनों को बेसर करता है मिट्टी के पी-H मान को नियंतृत करता है पी-H को ना तो ज्यादा बढ़ाता है ना ज्यादा घटाता है जतनी पी-H होना चाहिए मिट्टी में उतना ही रखता है यह पौधो द्वारा पोशक तत्वोगों और पान निपेटि की वज़े से ही पॉद्धा बहुत ज्यादा फलता फूदता है, जड़ का विकास होता है, ग्रृअई इस fertilizer को, इस दवाई को आपको डालने का लाब पॉधे की जो शुरुवाती जड़ की विकास की जवरत होती है, उसमें होता है. ये शारिये परिस्तितियों में धातु आयनों के लिए प्रकर्तिक क्यलेक्टर के रूप में कारे करे और जड़ो द्वारा उनके उत्थान को बढ़ावा देता है. ये पॉधों के विकास के लिए आवश्यक, कार्बनिक और खनिज दोनों पधार्तों का भरपूर तरीके से उपयोग कराता है. ये इसके इतने सारे रसाइनिक लाब है दोस्तों जो की decomposition चाहिए होते हैं मिट्टी को किसी भी पॉदे के जड़ के जड़ के विकास के लिए और यहां नहीं है दोस्तों अभी और भी है रसाइनिक लाब में ही अभी हमें ये जड़ शेत्रों में पानी में घुलंशील अकार्बनिक उर्वरकों को बनाए रखे और उनकी लिंचिंग को कम करता है, उन्ने की शक्ति को कम करता है, यह अत्यदिक उच्छ धनायन विन्यमियन शम्ता रखते हैं, यह पोशक तत्वों जैसे कि N, P, K, Ferrous, Zinc, और अन्ये ट्रेस तत्वों के पौधों के लिए उपलब्द रूपों में रूप अंतरन को बढ़ावा देता है, जो हमारे मिट्टी में, हमारे फसल में, हमारे खेत में, यह तमाम तरह के पोशक तत्वों पढ़े रहते हैं, उन सब को इखटा करके जड़ तक पहुंचाता ह और इसी वज़े से पौधे में किसी भी पोशक तत्व की कमी को नहीं आने देता है दोस्तों, यह फॉस्फोरस की कैल्शियम, फैरस, मैगनीश और अलिमिनियम के साथ प्रतिकरिया को कम करके इसे एक ऐसे रूप में उदार बनाएं, जो पौधों के लिए उपलब्द और फायदे मंद हो, विशेश रूप से खनी जुर्वरक की उत्पादक्ता में काफी व्रद्धी करता है, खनी जुर्वरक वो होते हैं जो पौधे की जड़ के विकास के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपून होते हैं दोस्तों, कोई सी भी फसल हो, जब अगर जड़ विकास ह होगा तो ही पौधा संतुलित मात्रा में बहता ढंसे, समय के अनुसार समय से पहले बहुत अच्छे ढंसे आगे बढ़ता रहेगा, उपतार रहेगा, ये म्रदा केल्शियम कार्बनेट से कार्बन डायक्साइड मुक्त करें और प्रकास अंस्सिलेशन में इसके उप्योग को सक्षम करता है, ये पौधे में आईरेन की कमी से होने वाले क्लोरोसिस को खत्म करने में मदद करता है, जो पौधे में आईरेन की कमी से क्लोरोसिस बिमारी होती है, उसको भी ये खत्म करने की पूरी कोशिश करता है, ये मिट्टी में जहरीले पदार्थ के उपलपता को कम करता है दोस्तों ये chemical तो है लेकिन पूरी तरीके से आप इसको एक जैविक पदार्थ के रूप में समझ सकते हैं क्यूंकि मित्र कीटो पर इसका कोई नुकसा नहीं है और म्रदा की, soil की, rate की, जमीन की fertility को सुधारता है उर्वरक्षमता को सुधारता है उसमें छेत करके उ जिसी वज़े से जड़का विकास होता है पौदा हरा भरा निरोगी रहता है और पौधे में रोग प्रतिरोधक शक्ती बहुत जादा अच्छे ढंसे हमें दिखती है अब बात कर लेते हैं दोस्तों जैविक लाप की क्या दोस्तों जैसा कि मैंने अभी बताया ये chemical तो है लेकिन आप इसको जैविक मतलब और्गेनिक भी कह सकते हैं ये पौधों के एंजाइमों को उत्तेजित करें और उनके उत्पादन में व्रधी करें ये कई जैविक प्रक्रियाओं में एक कार्बनिक उत्प्रेरक के रूप में कारे करें ये मिट्टी में वांचनिय बढ़ाता है मतलब आप देख लीजिए ये फ़टिलाइजर का काम कर रहा है ये फंजी साइड का काम कर रहा है और अब तो यहाँ पे आगया भए ये प्रकर्तिक पौध rebelli की कीट मतलब ये रोग और कीट के खिलाव पौदों को प्रकरतिक रोप से तो कहीं न कहीं एक तरीके से हम इसको कीट नाशक के खिलाव भी बहुत ज़्यादा प्रभावी मान सकते हैं, मैं यह नहीं कहा रहा हूं दोस्तों कि यह कीटों को मारता है, लेकिन यह उसकी शक्ती, उसकी उर्वरक उसकी इमिनिटी सिस्टम पौदे का इतना अच्छा कर देता है कि हलके मिलके कीटों की से तो पौदे को कोई नुकसान ही नहीं पौशता है, इतनी अच्छी उसकी रोग प्रतिरोधक शक्ती हो जाती है, और दोस्तों यह जड़ व्रद्धी को उत्तेजित करता है, पौदों में क्लोरोफिल, शरक्रा और अमीनो एसिट के विकास को बढ़ावा देना और प्रकास अंसलेशन में साहता करता है, यह पौदों की विटामिन और खनिच सामगरी बढ़ाए, यह फलों में सैल की दिवारों को मोटा करना और भंडारन और शेल्फ समय को बढ़ान यह बीजो के अंकुरण और वह वारियता में व्रद्धी करता है, देख लो दोस्तों जड़ का विकास करता है, जल्दी फूटान करवाता है, बीजो के अंकुरण में विकास करता है, पौदे को जल्दी उगने में मदद करता है, समय से पहले फली आती है, समय से पहले फू आपका माल मंडी में या खुले बजार में बिखने जाता है, तो उसका दाम बहुत अच्छा मिलता है, qualitative growth, quantitative growth, दोनों एक ही दवाई से मिलती है, उसका नाम है काला सोना, जियां दोस्तों, काला सोना जब भी आप खेती करें चाहिए, धान हो, सोयबीन हो, कपास हो, किसी भी तरह की जैविक, अजैविक, ग्रीन हाउस, पॉली हाउस, किसी भी तरह की बागवानी की फसलों, काला सोना आपको जरू डालना है दोस्तों आपको, और कोई भी दवाई डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यह हमारा दावा नहीं विश्वाश है, कीट नाशक के अलावा आप और कोई भी दवाई नहीं डालें, तो भी काला सोना अकेला ही इतना अच्छा प्रड़क्ट है, इतना जोड़दार प्रड़क्ट है, और हाली के दिनों में इसका बहुत ज़्यादा बोलवाला हो रहा है, संपून हिंदुस्तान में इसकी बहुत अच्छी डिमांड है, और सारी फसलों पे इसका बहुत ही जबरदस रिजल्ट है दोस्तों इसलिए आप जल्दी से अभी बुक करें अना जैप के तुरू आपको बहुत अच्छा डिसकाउंट भी मिलने वाला है ये कोशिका विभाजन को तेज करता है और जड़ प्रणाली में विकास की दर में व्रद्धी करता है और शुष्क पदार्थ की उपज में व्रद्धी करके पौधे की व्रद्धी मतलब उच्छ बायोमास उत्पादन करता है और उसको फ्रोटसाहित करता है ये उपज की पाला सोना कीटनाश को कवक नाशी और शाकानाशियों की दक्षता को बढ़ाता है उनकी काम करने की शक्ति को भी बढ़ाता है उनकी काम करने की शक्ति को भी बढ़ाता है दोस्तों और उनके हानिकारक अफशेशों को स्थिर करता है यही उनके जो दूसरे साइड इफेक्ट आते हैं, उनके हानिकारक अफशिष को तो कम करता है और उनकी काम करने की शक्ति को बढ़ाता है, इसी लिए मैं कहरा हूँ आपसे, एक बार आप इसका इस्तमाल करके जरूर देखें, आप भूल जाएंगे सारी दवाईयां, भूल जाएंगे तमाम तरह के जाएंगे तमाम पोशक्तत्व, केवल काला सोना अगर आपने डाल दिया आपकी फसल में, तो यकीन मानिये दोस्तों, आपकी फसल में एक से डेड़ गुना पैदावार 100% बढ़ेगी, समय से डालिये, बताई गई गई डोस के हिसाब से डालिये, और अगर कोई भी सवाल पूछना हो, तो क फिर भी बच्चों की पहुंच से आपको इसको दूर रखना है, जब भी आप खेत में फेकने जाएं इसको, तो खाली पेट कभी भी नहीं जाना है, भरे पेट हमेशा अच्छा सा भोजन लेके, आहार लेके, सुबह के समय या श्राम के समय, थंडे वातावरन में, उपयोग नहीं करना है, अच्छी नमी में ही उपयोग करना है, हाथ के दस्ताने मूपे मास्क हमेशा लगाये रखना है, और अगर आप इसका स्प्रे करते हैं, तो नैपसेक स्प्रे पंप और फ्लेट फैन नॉजल का ही आपको उपयोग करना है, और दोस्तों हवा से स्टेज कम से कम हो, और दोस्तों सबसे महत प्रकॉर्ण बात है, कि आपको जब यो पूरी दवाई खतम हो जाए, उसके बाद में वैसे इस बाल्टी को आप उपयोग में ले सकते हैं, लेकिन हम वो अन्य कोई थेली या प्लास्टिक की बॉटल उसके लिए कहते हैं, कि उस इस बाल्टी को आप काम में ले सकते हैं, बढ़िया सरफ के पानी से धोलीजिए, यूरिया के एक मुठ्थी डाल दीजिए उसमें और उससे भी बढ़िया धोलीजिए और उसके बाद में आप इसको पीने के पानी के अलावा और किसी भी रूप में काम में ले सकते हैं, घ में उसके साथ-साती दोस्तों हवासे विपरी दिशा में आपको फेकना ही नहीं है अंतिम आवे धन जब भी आप दवाइका करें उससे फसल कटाई का टाइम कम-से-कम 20 दिन के गैप के बाद में होना चाहिए मधुमक्ty पालन के शेत्र में मचली पालन के शेत्र में दवाई का उप्योग बहुत ही सावधानी पूरवक करना है. उनको किसी प्रकार से कोई हानी नहीं होनी चाहिए. यहुति तमाम जानकारियाँ, तमाम सावधानीया काला सोना दवाई के बारे में. आनेवाले वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे एक बहुत ही ज़़दार दवाई के बारे में जिया दोस्तों, MBF Company की Brahmos 44 जिया दोस्तों, यह rocket नुमा दवाई है कैसे यह rocket बना देती है आपकी फ़सल में कैसे यह rocket बना देती है आपकी फ़सल को ये जानकारी लेने के लिए आपको आने वाला अगला वीडियो जरूर देखना है दोस्तों व्यापक रूप से विस्तार रूप से चर्चा करेंगे ब्रहमोज दवाई की अगर आपको ये पूरा वीडियो ये पूरी प्रेजेंटेशन अच्छी लगी हो हमारी मेहनत कहीं न कहीं आपको पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए नोटिफिकेशन का घंटी वाला वटन जरूर दबाना है दोस्तों इस वीडियो से अगर वैल्यू मिले तो इसे अपने दोस्तों को वाटसअप के माध्यम से, फेस्बुक के माध्यम से, इंस्टाग्राम के माध्यम से और दूसरे सोशल मीडिया के माध्यम से इसको जरूर फैलाएं दोस्तों ताकि ये बहुत अच्छी काला सोना की जो जानकारी है, काला सोना की जो दवाई है ये हर किसान तक हम पहुंचा पाएं और उनकी खेती को आसान और उनके फायदे को दुगना कर पाएं दोस्तों नोटिफिकेशन का बटन इसलिए भी दबाना है ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहे और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे दोस्तों नमश्कुल